मैं यशवंत कुमार स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel tech seek pro में। जैसा कि आपका NFC का, UP METRO का एग्ज़ाम बहुत ही पास है, तो इन दोनों एग्ज़ाम को देखते हुए फ्यूचर में Isro के अपकमिंग एग्ज़ाम को देखते हुए हमने स्टार्ट किया है सुपर 50 रैपिड रिवीजन की सीरीज, जिसमें हर एक वीडियो में हम 50 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पिछले वीडियो में पहली क्लास में हमने 50 क्वेश्चन को डिस्कस किया था। अगर आप चैप्टर वाइज MCQ को देखना चाहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ को, तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई, वहां से जाकर के आप चैप्टर वाइज MCQ को भी देख सकते हैं। ठीक, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन जरूर दबा लें, जिससे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि बर्मे पर उपलब्ध कराए गए मोर्स टेपर का परिसर क्या होता है। जो हमारे Drill बिट होते हैं, आपको पता है Drill बिट की जो सैंक होती है थर्टीन एम एम तक के जो Drill बिट होते हैं वो किसमें पाए जाते हैं, वो स्ट्रेट सैंक में पाए जाते हैं। ठीक, मीन्स ऐसे Drill बिट जिनका डाया थर्टीन एम एम तक होता है, छोटे व्यास के जो Drill होते हैं स्ट्रेट सैंक Drill बिट होते हैं। अब इससे ऊपर के कभी-कभी ये तेरह ना होकर के ये बारह दशमलव सात पे मिलता है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना। इससे जो बड़े डायमीटर के Drill होते हैं वो क्या होते हैं, मोर्स टेपर में पाए जाते हैं। मोर्स टेपर को एमटी के द्वारा डिनोट किया जाता है। पिछले वीडियो में थोड़ी यहाँ पर मिस्टेक हो गई थी, तो इसको आप सुधार लेंगे। एमटी को किससे डिनोट करते हैं, मोर्स टेपर से डिनोट करते हैं। जीरो से सेवन नंबर मतलब टोटल आठ साइज में पाया जाता है। बात किया गया है जो Drill पर मोर्स टेपर होता है कितने से कितने नंबर तक होता है, यही इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है। तो ये कितना होता है, एम टी वन से लेकर के एम टी फाइव तक होता है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे Drill बिट जो काफ़ी मीन्स बड़े डायमीटर के होते हैं, तेरह एम एम से ज़्यादा तक के, तो वहाँ एम टी वन से लेकर के एम टी फाइव जो होता है, ठीक है, ये किसके लिए होता है, Drill के लिए होता है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि एम टी वन से लेकर के एम टी फाइव किस पर होता है, मोर्स टेपर होता है Drill बिट के सैंक पर। ठीक, तो चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या पूछा गया है, पूछा गया है ड्रिफ्ट का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है। आप सभी को पता है कि ड्रिफ्ट का प्रयोग किसके लिए किया जाता है। बेसिकली ड्रिफ्ट की बात की जाए तो माइल्ड स्टील के एक टेपर बेज के शेप के रूप में होती है, जिसका प्रयोग drill chuck, drill sleeve, socket, reamer इन सभी को मशीन के स्पिंडल से बाहर निकालने के लिए बेसिकली इसका प्रयोग किया जाता है। तो मशीन स्पिंडल से बर्मे को हटाने के लिए, बर्मा मतलब Drill होता है, तो Drill हो, स्लीव हो, सॉकेट हो, रीमर हो, इन सभी को मशीन के स्पिंडल से बाहर निकालने के लिए माइल्ड स्टील की बनी ड्रिफ्ट का प्रयोग किया जाता है। कई बार इसका टेपर एंगल पूछा जाता है, तो आठ डिग्री से उन्नीस डिग्री के बीच में इसका टेपर एंगल ड्रिफ्ट का रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, शंकु खनन और प्रतिवेदन के लिए अनुशंसित कर्तन हल है, means counter boring, counter sinking, इनके लिए जो स्पीड रखी जाती है तो कंपेयर टू Drill के स्पीड की अपेक्षा कितनी रखी जाती है, तो आपको पता होना चाहिए। अगर Drill से हम कंपेयर कर रहे हैं तो काउंटर बोरिंग, काउंटर सिंकिंग के लिए स्पीड कितनी होती है, ड्रिलिंग स्पीड की आधी रखी जाती है, वन बाई टू स्पीड पर काउंटर बोरिंग और काउंटर सिंकिंग का ऑपरेशन किया जाता है। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है बर्मे का अवकाश कोण कितना होता है। अवकाश कोण मतलब क्लियरेंस एंगल, तो Drill पर कितना क्लियरेंस एंगल दिया जाता है। ठीक, तो ये कितना होता है, आठ से बारह डिग्री क्लियरेंस एंगल Drill पर प्रोवाइड किया जाता है। क्लियरेंस एंगल क्या होता है, तो कटिंग एज के पीछे वहाँ पर फ्रैक्शन को कम करने के लिए, घर्षण कम करने के लिए एक क्लियरेंस एंगल बनाया जाता है, उसी को हम क्या कहते हैं, क्लियरेंस एंगल या अवकाश कोण के नाम से जानते हैं। ठीक, कई बार पूछा जाता है अगर Drill में क्लियरेंस एंगल का मान बढ़ता है तो क्या होता है, तो जैसे जैसे क्लियरेंस एंगल का मान बढ़ता जाता है वैसे वैसे कटिंग एज क्या होती जाती है, कमज़ोर होती जाती है। तो ज़्यादा हमें उसमें क्लियरेंस एंगल नहीं रखना है, अकॉर्डिंग टू मटेरियल के अनुसार उसमें हमें क्लियरेंस एंगल रखना होता है। स्टैंडर्ड कितना होता है, आठ डिग्री से बारह डिग्री के बीच में एक क्लियरेंस एंगल रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लास्टिक और कठोर रबड़ के लिए Drill का पॉइंट एंगल कितना होता है। अगर आपको प्लास्टिक में ड्रिलिंग करनी है या फिर हार्ड रबर में ड्रिलिंग करनी है तो इसके लिए कितना एंगल रखा जाएगा Drill का, कितना होता है, अस्सी डिग्री होता है। अस्सी डिग्री बेसिकली इसका कटिंग एंगल पॉइंट का एंगल रखा जाता है। एक सौ अट्ठारह डिग्री कब रखा जाता है, तो बेसिकली जनरल मटेरियल के लिए या फिर स्टैंडर्ड कह लीजिए, स्टैंडर्ड कटिंग एंगल कितना होता है Drill का, एक सौ अट्ठारह डिग्री। से पूछा जाए cast iron, malleable cast iron, brass, zinc, mild steel, इन सब के लिए कितना होता है, तो इन सब के लिए एक सौ अट्ठारह डिग्री स्टैंडर्ड एंगल रखा जाता है। कास्ट स्टील, हार्ड स्टील जब की बात आ जाएगी तो वहाँ पर एक सौ तीस डिग्री उसका एंगल रखा जाएगा। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है टैपिंग क्रिया के दौरान टैप के टूट जाने का निम्नलिखित में से कौन सा कारण नहीं है। इस टैपिंग की क्रिया के दौरान टैप टूट गया तो उसका कौन सा कारण निम्नलिखित में से नहीं हो सकता। तो सबसे पहला न्यून आकार का छिद्र, मतलब जो हमारा टैप Drill साइज है उससे होल का साइज क्या है, छोटा है, तो टैप क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, ये कारण है। नेक्स्ट कुंठित कर्तन दाते, ब्लंट अगर कटिंग है तो भी टूट जाएगा। नेक्स्ट कृतक सामग्री अत्यंत कठोर होना, मीन्स जिस पर हमें क्या करनी है, टैपिंग करनी हो, मटेरियल काफ़ी हार्ड है तो ये कोई कारण नहीं है, चाहे हाफ हार्ड हो तो हार्ड होगा तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, मीन्स स्टैंडर्ड उसके अनुसार हमें टैप का प्रयोग करना होगा, तो ये कोई कारण नहीं होता है। बाकी होल का साइज छोटा है या फिर दांते ब्लंट है या फिर कृतक सामग्री अत्यंत मृदु जिसके फलस्वरूप निर्मल कर्तन कोर उपस्थित होती है। मीन्स अगर काफ़ी सॉफ्ट मटेरियल की ड्रिलिंग टैपिंग कर रहे होते हैं तो वहाँ पर जो चिप्स निकलती है जा करके उसके फ्लूइड के बीच में फंस जाती है, तो ये भी आपका रीजन होता है। तो पहला, दूस, पहला, तीसरा और चौथा रीजन है, खा वाला यहाँ आपका मैच नहीं करता। इसके तक सामग्री अत्यंत कठोर होना ये कोई रीजन नहीं होता टैप के टूटने का। नेक्स्ट 24 एम एम High speed steel drill bit के लिए जिसकी कटिंग स्पीड कितनी है, थर्टी मीटर प्रति मिनट है, तो उसका आरपीएम कितना होगा। ठीक, ट्वेंटी फोर एम एम क्या है, डायमीटर है, हाई स्पीड स्टील Drill है हमारा, थर्टी मीटर प्रति मिनट उसकी कटिंग स्पीड है, तो यहाँ पर आरपीएम कितना होगा। सभी को पता है आरपीएम कैसे निकालते हैं, तो कटिंग स्पीड का फार्मूला होता है बी बराबर pi D N upon thousand metre per minute. यहाँ पर जो एन है यही एन क्या है, आरपीएम है। तो जब हमें आरपीएम निकालना होता है तो फार्मूला क्या हो जाता है, कटिंग स्पीड गुणे एक हज़ार बटा पाई इंटू डी। ठीक, तो यहाँ पर बी का मान कितना है, बी मतलब कटिंग स्पीड तीस दिया गया है, उसके बाद एक हज़ार तो आपका ऐसे रह जाएगा, बी का पाई का मान तीन दशमलव एक चार रख देंगे, डी का मान कितना है ट्वेंटी फोर एम एम दिया गया है। तो इसको अगर आप अप्रोक्सीमेटली सॉल्व करेंगे तो जब तीस को तीन दशमलव एक चार से कैंसिल करेंगे तो ये लगभग दस के थोड़ा नीचे आएगा, अप्रोक्सीमेट मान लीजिए दस आ जाएगा, चौबीस चौके छियानवे ये लगभग कितना हो जाएगा, लगभग चार सौ के करीब आ जाएगा। ठीक, चौबीस चौके छियानवे, ठीक, चालीस के करीब आ जाएगा ये, ठीक, सॉरी चालीस आ जाएगा, चालीस दहमा चार सौ, लेकिन ये थोड़ा दस से कम आ रहा था तो चार सौ से थोड़ा आपका कम हो जाएगा। आप उसे कैलकुलेट कर सकते हैं एग्जैक्टली, यहाँ से तीन सौ अट्ठानबे आर पी एम निकल के आ जाता है। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक कबाला विनिर्देश M twelve into one point two five, ठीक, के रूप में नामित है। यहाँ पर वन पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या होता है, तो सबसे पहले इसका पूरा मतलब आप देख लेंगे। एम का मतलब क्या होता है, यहाँ पर एम का मतलब होता है मैट्रिक, ट्वेल्व का मतलब क्या होता है, ट्वेल्व आपके मेजर डायमीटर को दिखाता है, वन पॉइंट टू फाइव क्या दिखाता है, तो वन पॉइंट टू फाइव यहाँ पर दिखाता है उसके पिच को, तो वन पॉइंट टू फाइव ही पूछा गया, ये क्या है, थ्रेड की पिच होती है। ठीक, तो अगर थ्रेड को ऐसे स्पेसिफाई किया जाए तो एम से मतलब मैट्रिक थ्रेड, ट्वेल्व मतलब उसका मेजर डायमीटर है, वन पॉइंट टू फाइव क्या है, तो वन पॉइंट टू फाइव उसकी क्या हो जाती है, पिच हो जाती है। नेक्स्ट, अग्नि त्रिभुज में तीन तत्वों की अपेक्षा होती है जो कि होते हैं, जो फायर ट्रायंगल होती है। अब इस फायर ट्रायंगल में तीन कौन-कौन से अवयव होते हैं ये आपको बताना है। तो fire is a combination of, पिछले भी हमने क्लास में पढ़ा था, उसमें क्या-क्या होना चाहिए, उसमें सबसे पहले तो ऑक्सीजन होना चाहिए, उसके बाद हीट होनी चाहिए, प्लस में फ्यूल होनी चाहिए। इन तीन चीज़ों के कॉम्बिनेशन से आग बनती है। हीट ऑक्सीजन कॉमन होती है, फ्यूल के वेरिएबल से क्या होता है, आग के प्रकार बदलते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर M ten into one point five के लिए टैप आकार क्या होगा, तो टैप Drill साइज बेसिकली यहाँ पर आपको निकालना है। तो टैप Drill साइज का फार्मूला क्या होता है, टैप Drill साइज बराबर tap size minus two into D. अब यहाँ पर एम का मतलब क्या है, मतलब मैट्रिक थ्रेड है, तो मैट्रिक थ्रेड के लिए जो डी की वैल्यू होती है तो ये डी बराबर होती है zero point six one P हो जाती है।
तो मेट्रिक के लिए डी बराबर कितना होता है, zero point six one P होता है। अगर ये ब्रिटिश आ जाए तो क्या हो जाएगा, पॉइंट सिक्स थ्री आ जाएगा। ठीक, तब यहाँ मीट्रिक है तो पॉइंट सिक्स वन रख लेंगे, तो आप कैलकुलेट आप कर सकते हैं यहाँ पर। तो टैप Drill साइज बराबर क्या हो जाएगा, सबसे पहले टैप साइज दस दे रखा माइनस टू इंटू डी। अब डी के स्थान पर पॉइंट सिक्स वन पी प्रयोग करेंगे तो पॉइंट सिक्स वन आप रख सकते हैं। फिर पी की वैल्यू कितने रखेंगे, वन पॉइंट फाइव रखेंगे, तो ये पंद्रह दूना तीस लगभग तीन आ जाएगा। तीन को छः से गुणा करेंगे तो तीन चक अट्ठारह, वन पॉइंट एट के समथिंग आ जाएगा। तो वन पॉइंट एट टू या फिर एट थ्री आ जाएगा। तो जब टेन में से वन पॉइंट एट थ्री को माइनस करेंगे तो ये लगभग आपका एट पॉइंट वन सेवन निकल के आता है। इसके अप्रॉक्सीमेट आंसर क्या है, एट पॉइंट वन सिक्स। तो यही परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ये होता है हंड्रेड परसेंट थ्रेड काटने के लिए। कई बार आपको ये ऑप्शन नहीं दिया जाता है, सिंपली पूछ लिया जाता है M ten into one point five के लिए टैप Drill साइज क्या होगा। तो सबसे पहले आप दस में से क्या करेंगे, वन पॉइंट फाइव को माइनस करेंगे एट पॉइंट फाइव। अगर ऑप्शन में आपको मिल रहा है एट पॉइंट फाइव तो इसकी तरफ आप तुरंत चले जाएंगे, ये नहीं है तो फिर आप हंड्रेड परसेंट की तरफ जाते हैं। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, लोकेटर्स के उपयोग होते हैं। ठीक, लोकेटर का बेसिकली क्या उपयोग किया जाता है, तो इसका प्रयोग जाब को टूल के सापेक्ष सही स्थिति में रखने के लिए, उसकी जो मूवमेंट होती है जाब को उसको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए, ऑपरेटर को सही लोडिंग की मदद करने के लिए, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। इन सभी कार्यों की पूर्ति के लिए हम क्या करते हैं, लोकेटर्स का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट, जिग और फिक्चर्स बनाए जाते हैं। ठीक, तो जिग और फिक्चर का काम क्या होता है, बेसिकली जिग और फिक्चर क्यों डिजाइन किए जाते हैं, तो ये कम समय में अधिक उत्पादन के लिए, मीन्स मास प्रोडक्शन जब हम कर रहे होते हैं वहाँ पर, तो कम समय में अधिक उत्पादन किया जा सके। ठीक, तो इसके लिए क्या होता है, जिग और पिक्चर का निर्माण किया जा सकता है कि बार बार हमें चेकिंग ना करनी रहे, बार बार सॉरी बार बार हमें सेटिंग ना करनी रहे, क्लैंपिंग ना करनी रहे, एक ही सेटिंग में हमारा प्रोडक्शन होता रहे, कम से कम समय में अधिक से अधिक उत्पादन किया जा सके, तो उसके लिए जिग और पिक्चर का डिजाइन किया जाता है। नेक्स्ट, विनिमयशीलता जाब की अधिक मात्रा के लिए जिग एवं फिक्चर्स है, इसका उत्तम, इसका सबसे उत्तम उपयोग क्या है, मीन्स इंटरचेंजेबिलिटी में जिग और फिक्चर का क्या योगदान होता है। सबसे पहला कटिंग टूल, कटिंग टूल का जीवन काल बढ़ाने के लिए नहीं होगा, जॉब का जीवन काल बढ़ाने के लिए भी नहीं होगा, सरफेस फिनिश बढ़ाने के लिए भी इसका प्रमुख उद्देश्य नहीं है। जॉब की कीमत बढ़ाने के लिए, यहाँ पर बढ़ाने के स्थान पर क्या होगा, घटाने के लिए, जो भी जब हम मास प्रोडक्शन करेंगे, इंटरचेंजेबिलिटी अपनाएंगे, तो वहाँ पर क्या होगा, हमारा जो प्रोडक्शन रेट होगा काफ़ी हाई होगा और जो जॉब की कीमत आएगी पर जॉब की कीमत काफ़ी कम हो जाएगी। तो जॉब की कीमत कम करने के लिए बेसिकली इसका उपयोग किया जाता है। ठीक, तो कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है, कई बार एरर हो, एरर आ जाती है, तो उसका आप लोग थोड़ा मैनेज करेंगे। ठीक, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग संचायक सेल बनाने के लिए किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसका प्रयोग हम क्या करते हैं, Metal का प्रयोग संचायक सेल बनाने के लिए करते हैं। ठीक, तो आपने बैटरी वगैरह देखी होगी, वही यहाँ पर पूछ रहा है। तो किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर प्रयोग किया जाता है लेड का, जिसे हिंदी में कहा जाता है सीसा। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से सही हो जाता है कि लेड का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, संचायक सेल सीसा बैटरी बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाटर हीटिंग के लिए बड़े पैमाने पर किस अलौह धातु का प्रयोग किया जाता है? अलौह मीन्स नॉन फेरस एलॉय है आपका, या फिर कह लीजिए नॉन फेरस Metal का प्रयोग किया जाता है। तो सबसे ज़्यादा किसका प्रयोग किया जाता है? तो तांबे का प्रयोग किया जाता है। तांबा, कॉपर, सिल्वर के बाद सबसे अधिक क्या होता है? कंडक्टिव होता है। ठीक, सबसे ज़्यादा कंडक्टिव कौन सा होता है? वाटर एंड सॉरी सबसे ज़्यादा कंडक्टिव हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी का सिल्वर होता है, चूँकि काफ़ी महंगा होता है इसलिए उसका प्रयोग व्यापक पैमाने पर नहीं किया जाता। उसके बाद क्या होता है? कॉपर आ जाता है। तो कॉपर का प्रयोग हम काफ़ी अच्छे बड़े पैमाने पर करते हैं वाटर हीटिंग इक्विपमेंट में, या फिर जहाँ पर भी हमें इलेक्ट्रिकल और हीट का कंडक्टिव कोई भी हमें क्या बनाना है, इक्विपमेंट बनाना है, तो यहाँ पर मैक्सिमम कंडीशन में किसका प्रयोग किया जाता है? कॉपर का ही प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अलौह मिश्र धातु है? नॉन फेरस एलॉय है यहाँ पर। ठीक, यहाँ पर Metal नहीं पूछ रहा है, एलॉय पूछ रहा है। तो एल्युमिनियम हो गया, लेड हो गया, कॉपर हो गया, ये तीनों क्या है? नॉन फेरस Metal है। लेकिन जो यहाँ पर पीतल दिया गया जिसे इंग्लिश में ब्रास कहा जाता है, कॉपर और जिंक साठ इंटू फोर्टी के रेशियो में जो हम मिक्स करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होती है? पीतल ब्रास प्राप्त होती है। यहीं से दूसरा रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है ब्रोंज के बारे में। तो ब्रोंज में क्या होता है? कॉपर और टिन होता है। ब्रास में कॉपर और जिंक होता है, ब्रॉन्ज में कॉपर और टिन होता है। गन Metal पूछा जाए तो कॉपर टिन जिंक अठासी दस दो के रेशियो में मिक्सचर करके बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकृति में धातुओं की यौगिक किस रूप में उपलब्ध होते हैं? प्रकृति में हमें पता है ज़्यादा से ज़्यादा धातुएं प्रकृति के प्रकृति में ही पाई जाती हैं, तो प्रकृति में उनके यौगिक किस रूप में उपलब्ध होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो अयस्क के रूप में उपलब्ध होते हैं। किसके रूप में? अयस्कों के रूप में, खनिजों के रूप में वो पाए जाते हैं, जिनसे बाद में क्या करते हैं हम विभिन्न प्रक्रियाओं के द्वारा भट्टियों का प्रयोग करके हम उनसे धातुओं का निष्कर्षण करते हैं। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया यहाँ पर, वह अलौह धातु जो नाभिकीय विकिरण का अच्छा कुचालक होता है, सॉरी अच्छा कुचालक होता है, ऐसी अलौह धातु जो कि क्या करती है, नाभिकीय विकिरण न्यूक्लियर जो रेडिएशन वगैरह होती है उसकी कुचालक होती है। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर पहले सबसे पहले देखिए अलौह धातु, अब पिटवा लोहा, कच्चा लोहा, ढलवा लोहा, ये सभी क्या है, लौह धातु है। तो एक ही ऑप्शन यहाँ पर मिलता है स्टील, जो कि क्या है, अलौह धातु है। कई बार आप अगर क्वेश्चन को सही से रीड करते हैं तो आपको उतना मीन्स उसी क्वेश्चन में ऐसा छिपा हो तो उतना डीप जाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। अगर यहाँ से आप पिकअप करेंगे अलौह धातु तो अलौह में पिटवा लोहा, कच्चा लोहा, ढलवा लोहा वैसे बाहर हो जाएगा, बचेगा केवल स्टील, तो स्टील आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से लेड का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो आप सभी को पता होता है प्राइमर पेंट, जो भी पेंट वगैरह बनाए जाते हैं उसमें क्या प्रयोग किया जाता है, उसमें थिनर वगैरह जो प्रयोग किया जाता है उसमें लेड की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है। तो लेड का प्रयोग प्राइमर पेंट बनाने के लिए किया जाता है, ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। इसी के साथ साथ लेड का अगर और उपयोग देखा जाए तो जो अंडरग्राउंड टेलीफोन के वायर वगैरह होते हैं, केबल वगैरह होते हैं, ठीक, या फिर सीथिंग मटेरियल के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। खुले वातावरण में रखने पर इस पर सफ़ेद ऑक्साइड के फिल्म वगैरह बन जाती है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इसका प्रयोग मीन्स जो अंडरग्राउंड वायर वगैरह होते हैं उसके लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्टेनलेस स्टील स्टेनलेस स्टील के मुख्य मिश्रण तत्व कौन से होते हैं? तो स्टेनलेस स्टील को हम 18 बाई एट स्टील के नाम से जानते हैं। इसमें 18% क्रोमियम 8% निकिल की मात्रा पाई जाती है। तो क्या होता है? क्रोमियम और निकिल होता है स्टेनलेस स्टील में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब स्टेनलेस स्टील आपका एक ऐसा मटेरियल होता है जिसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, जैसे ऊपर यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया था कि फूड कंटेनर के कोटिंग के लिए। तो फूड कंटेनर में कोटिंग के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जो खाना बनाने वाले उपकरण होते हैं या केमिकल प्लांट होते हैं वहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है? वहाँ पर स्टेनलेस स्टील का ही उपयोग किया जाता है। ये काफ़ी हाई टेम्परेचर पर Corrosion resistance होती है, ठीक, काफ़ी अधिक इसकी स्ट्रेंथ भी होती है, इसमें काफ़ी अधिक पावर्स भी होती है और उसके साथ साथ एक Corrosion resistance होती है। तो फूड इंडस्ट्री में इसका प्रयोग किया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अधिक शुद्ध धातु में उच्चतम होती है। जो Metal जितनी प्योर होगी, शुद्ध होगी, उसमें उच्चतम क्या होगी? तो सबसे पहले उसकी जो हार्डनेस है वो हार्डनेस उच्चतम नहीं होगी। जैसे मान लीजिए गोल्ड है, अगर प्योर फॉर्म में क्या है तो बहुत ही मैलेबल होती है, बहुत ही क्या होती है वो, बहुत ही कि डक्टाइल मैलेबल होती है। तो प्योर फॉर्म में उसे हम प्रयोग नहीं कर सकते, ना ही उसकी गलनांक काफ़ी उच्च होता है। उसकी सबसे ज़्यादा क्या होती है तो उसकी विद्युत चालकता, जो उसकी कंडक्टिव इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी होती है सबसे अधिक होती है। जैसे आप सिल्वर का एग्जांपल ले लो, अगर सिल्वर को आप प्योर फॉर्म में प्रयोग करें तो सबसे ज़्यादा उच्च विद्युत चालकता सिल्वर की होती है, ठीक। जब उसमें हम कुछ एलॉइंग एलिमेंट बनाएंगे तो आपको पता है गलनांक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, कठोरता भी तभी उसकी बढ़ जाती है। तो अपनी शुद्धतम अवस्था में क्या होती है, उसकी विद्युत चालकता काफ़ी हाई होती है, कोई भी हमारा Metal हो, ठीक। नेक्स्ट, मशीन के बेड बनाने के लिए कास्ट आयरन का उपयोग क्यों किया जाता है? तो कास्ट आयरन का उपयोग इसलिए किया जाता है, ऑप्शन भंगुर धातु नहीं है तो गलत, भंगुर धातु है, भारी धातु है, भारी धातु होने की वजह से प्रयोग नहीं किया जाता, सस्ती धातु ये भी कारण नहीं है। यहाँ पर कारण क्या होता है, ये अधिक संपीड़न सामर्थ्य को सहन कर लेती है, मीन्स काफ़ी अधिक कंप्रेसिव लोड को सहन कर लेती है, इसीलिए क्या होता है मशीनों के पेट बनाने के लिए कास्ट आयरन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा गुणधर्म लौह धातुओं का नहीं है?
तो हमारा क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा गुण है जो कि लौह धातुओं का नहीं है। ऑप्शन क्या दिए गए हैं, यह रंग काला या स्लेटी होता है, दूसरा अधिक तापमान पर पिघलते हैं तथा कम तापमान पर सिकुड़ते हैं, नेक्स्ट जंग नहीं लगती तथा गर्म दशा में तन्य होते हैं, या फिर विद्युत के अच्छे सुचालक नहीं होते। ऑप्शन को एक बार ध्यान से पढ़िए, क्या पूछा गया है, लौह धातुओं का गुणधर्म नहीं है, मीन्स लोहे का गुणधर्म नहीं है। तो ऑप्शन नंबर जी की अगर आप सॉरी सी की तरफ फोकस करें कि जंग नहीं लगती तथा गर्म दशा में तन्य होती है, तो जो भी लौह धातुएं होंगी उस पर क्या होगा, जंग लगेगा। ठीक, तो यही क्या है, इसका गुणधर्म नहीं है। ये अलौह धातुओं का गुणधर्म होता है कि जी जो अलौह धातुएं नॉन फेरस अलॉय होती हैं उस पर जंग नहीं लगती, बट जो फेरस है उस पर जंग लगना ही लगना है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, जीआई पाइप स्टैंडर्ड लंबाई में पाए जाते हैं। GI pipe means galvanised iron pipe जो होती है ये किस स्टैंडर्ड लंबाई में पाई जाती है, तो ये किसमें, छः मीटर की स्टैंडर्ड लंबाई में जीआई पाइप पाई जाती है। ठीक, अगर मान लीजिए ये कई बार क्या होता है, मीन्स व्यास पूछ लिया जाता है कितने व्यास में पाई जाती है, तो एक बटा चार इंच से लेकर के बारह इंच तक के व्यास में ये पाई जाती है। एक बटा चार इंच से बारह इंच के व्यास में लंबाई बात की जाए तो छः मीटर तक की लंबाई में पाई जाती है। प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा जो पीने की पाइपलाइन होती है उसमें सर्वाधिक जीआई पाइप का ही प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, पाइप के खुले सिरे को बंद करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन कैप, प्लग, बैंड। तो यहाँ पर जो कैप है और प्लग है, इन दोनों का प्रयोग किया जाता है पाइप के खुले सिरे को बंद करने के लिए। तो यहाँ पर का व खा दोनों हो जाएगा। अब आपको देखना है कि प्लग का प्रयोग कब करते हैं, तो प्लग का प्रयोग तब करते हैं जब पाइप के जो खुला सिरा है उसको बंद करने के लिए जो बाह्य चूड़ी कटी होती है, मीन्स जो प्लग होता है इसमें इंटरनल थ्रेड होती है। तो ऐसी पाइप जिस पर बाहरी थ्रेड कटी है और उसके हमें खुले सिरे को बंद करना है तो यहाँ पर प्लग का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब कैप क्या होता है, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, थोड़ा सा इसमें मिस्टेक हो गया, एक बार फिर से देखेंगे। जो प्लग होता है, ठीक, प्लग पर क्या होती है, एक्सटर्नल थ्रेड कटी होती है, मीन्स इस पर बाहरी चूड़ी कटी होती है। तो बाहरी चूड़ी कटी होती है तो इसमें मान लीजिए एक बोल्ट की तरह कार्य कर रहा है, तो इसका प्रयोग हम जब करेंगे जब पाइप के अंदर भीतरी चूड़ी कटी होगी, पाइप के अंदर इंटरनल थ्रेड होगी, तो उस दशा में हम प्लग का प्रयोग कर लेते हैं। ठीक, और जो नेक्स्ट हमारा ऑप्शन दिया गया था कैप, कैप आपको सभी पता है ढक्कन की तरह होता है, तो ढक्कन में क्या होता है, अंदर थ्रेड कटी होती है। जैसे आप मान लीजिए नट हो गया तो उसमें अंदर की थ्रेड कटी है। अब इसका प्रयोग कब किया जाएगा, तो इसका प्रयोग जब किया जाएगा जब पाइप के ऊपर बाहरी थ्रेड कटी होगी। फिर से देख लेंगे, कैप में क्या होती है, अंदर चूड़ी होती है, तो इसका प्रयोग जब पाइप के खुले सिरे पर बाहरी थ्रेड कटी है तो उस कंडीशन में बंद करने के लिए करते हैं। और प्लग पर क्या होता है, प्लग पर बाहरी थ्रेड कटी होती है, एक बोल्ट की तरह होती है, तो इसका प्रयोग कब करते हैं, जब पाइप के अंदर चूड़ी कटी होती है तो खुले सिरे को बंद करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बेल्ट का चयन किन बिंदुओं पर निर्भर करता है? पावर ट्रांसमिशन में आपने बेल्ट के बारे में पढ़ा होगा, तो बेल्ट का जो प्रयोग होता है किस पर निर्भर करता है चयन? तो सबसे पहले उसके दूरी कितनी है, स्पीड रेशियो कितना है, उसमें फ्लेक्सिबिलिटी कितनी है, तो ये सारे फैक्टर्स डिपेंड करते हैं कि किस प्रकार के बेल्ट का चयन किया जाए। ठीक, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है मल्टी प्लेट क्लच का प्रयोग कहाँ किया जाता है? जो मल्टी प्लेट क्लच होती है बेसिकली उसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं, जहाँ शक्ति ज़्यादा होती है, या फिर जहाँ स्पीड क्या होती है कम होती है, जहाँ टार्क ज़्यादा होता है, या फिर जहाँ पर ज़्यादा जहाँ पर टार्क ज़्यादा हो वह जगह कम हो वहाँ पर प्रयोग करेंगे। तो आपको क्या लगता है इसका क्या सही आंसर होना चाहिए कि मल्टीप्लेट क्लच का प्रयोग किस कंडीशन में किया जाता है? ठीक है, तो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्लच से, गियर से, इन सबसे पूछे जाते हैं। तो जो हमारी क्या नाम है चैप्टर वाइज एमसीक्यू है उसको आप ज़रूर विजिट करिए। वहाँ पर इन सारे क्वेश्चन को हमने क्या किया है, जो भी चैप्टर वाइज क्वेश्चन है एमसीक्यू है उसमें हमने सारी चीज़ों को कवर किया है, तो वहाँ से आप सारी चीज़ों को डिटेल में समझ सकते हैं। अब चलते हैं इस क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया था मल्टीप्लेट क्लच का प्रयोग कब किया जाता है? तो बेसिकली इसका प्रयोग जब किया जाता है जब टार्क क्या हो, टार्क ज़्यादा हो, वह जगह क्या हो कम हो, कम जगह पर ज़्यादा टार्क हो, तो वहाँ पर मल्टीप्लेट क्लच का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अप्रयुक्त मशीनों को निम्नलिखित में से क्या हानि हो जाती है? ऐसी मशीनें जिसका हम प्रयोग नहीं कर रहे हैं, काफ़ी लंबे समय से ऐसे आइडियल पड़ी हुई है, तो उसमें कौन सा दोष आ सकता है? तो सबसे पहला यहाँ पर जो पूछा गया है, तो सबसे पहला यहाँ पर है जंग लग सकती है, संक्षारण होता है या जाम हो सकती है। तो उपरोक्त सभी दोष हो सकते हैं। अगर मशीन को आप प्रयोग नहीं कर सक कर रहे हैं, ऐसे आइडियल पड़ी हुई है, तो उसमें जंग भी लग जाएगी, उसमें संक्षारण भी होता रहेगा, जाम भी हो जाएगी, तो ये सारे दोष हो सकते हैं। तो इन सबसे बचाने के लिए उसको हमें समय समय पर प्रयोग करते रहना चाहिए। नेक्स्ट, निवारक अनुरक्षण में जो प्रिवेंटिव मेंटेनेंस होती है उसमें कार्यभंग की स्थिति क्या होती है? तो उसमें कार्यभंग की स्थिति न्यूनतम होती है, कम से कम होती है। अगर हम ऑलरेडी प्री शेड्यूल करे रहेंगे मेंटेनेंस का तो वहाँ पर जो आइडियल टाइम होगा वो क्या होगा, कम होगा। कार्यभंग की स्थिति, ब्रेकडाउन की जो टाइमिंग होगी कम से कम होगी।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कोरोजन बचाव की कौन सी विधि नहीं है? तो क्रोमाइजिंग, गैल्वेनाइजिंग और क्लोराइजिंग ये तीनों कोरोजन से बचाव की विधियां होती हैं। जबकि कार्बोराइजिंग क्या होती है? किसी भी लो कार्बन स्टील पर सरफेस पर उस पर कार्बन परसेंटेज बढ़ाने की जो क्रिया होती है वो कार्बोराइजिंग के अंतर्गत आती है। तो यहाँ से ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, इस विधि में जिंक पाउडर को घूर्णित स्टील बैरल में रखते हुए 370 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है। तो ये कौन सी विधि होती है? तो बेसिकली जब यहाँ पर बोल दिया गया आपसे हिंट में ही जिंक पाउडर का प्रयोग किया जा रहा है, तो जिंक पाउडर का प्रयोग किस में किया जाता है? सेरेडाइजिंग में प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। सेरेडाइजिंग प्रोसेस क्या होती है? इसमें हम किसी भी कंपोनेंट पर जिंक की कोटिंग करते हैं। इसके लिए सबसे पहले जब ये कंपोनेंट पर कोटिंग करनी हो तो उसको ग्रिस ब्लास्टिंग कर दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर उसको जिंक पाउडर का एक बैरल होता है जिसको 370 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं, जिंक पाउडर उसमें भरा होता है, वो क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा होता है, उसी बैरल में हम डाल देते हैं, आवश्यक टाइम तक उसमें रखते हैं, उसके बाद बाहर निकाल लेते हैं, तो उसके सरफेस पर एक कोटिंग जिंक की आ जाती है। तो इसी को क्या कहते हैं, सेरेडाइजिंग प्रोसेस कहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया है निम्नलिखित में से सबसे अधिक Corrosion resistance Metal कौन है? सबसे अधिक Corrosion resistance, तो सबसे अधिक Corrosion resistance की बात की जाए तो अगर आपको टिन ऑप्शन में आता है तो टिन की तरफ जा सकते हैं, लेकिन अगर एक्चुअल में देखा जाए तो जो लेड है, सीसा होता है, ये सबसे अधिक Corrosion resistance धातु होती है, ठीक। अब कई बार यहाँ पर पूछा जाता है अगर हम शीशे को खुले वातावरण में लेड को रख देते हैं तो उस पर किस रंग की मीन्स एक परत बन जाती है, तो वो सफ़ेद रंग की ऑक्साइड की परत उसमें बन जाती है, ठीक। प्रयोग कहाँ करते हैं, तो यहाँ पर इसका प्रयोग बेसिकली जो केमिकल प्लांट वगैरह होते हैं वहाँ पर प्रयोग किया जाता है, या फिर अंडरग्राउंड टेलीफोन वायर में भी इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से रासायनिक आक्रमण की उच्च प्रतिरोधी होती है, कौन सा ऐसा यहाँ पर Metal है जो कि केमिकल रिएक्शन का हाई रेजिस्टिव करता है, मीन्स उसका प्रतिरोध करता है। केमिकल के विरुद्ध में कौन से सबसे हायर होता है, रेजिस्टिव होता है, तो ये होती है निकिल। निकिल क्या होती है, ये रासायनिक आक्रमण का सबसे ज़्यादा प्रतिरोध करती है, सबसे ज़्यादा उच्च रेजिस्टिविटी होती है केमिकल रेजिस्टेंस के किसमें, निकिल में। निकिल का प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो आप सभी को पता है काफ़ी अच्छा Corrosion resistance होने के कारण एसिड वगैरह में जहाँ पर Corrosion resistance से हमें बचाना होता है वहाँ पर इसका प्रयोग किया जाता है। जब इसे हम दो अनुपात एक के अनुपात में तांबे के साथ मिलाते हैं तो वहाँ पर हमें एक Metal प्राप्त होता है जिसे मनी Metal के नाम से जाना जाता है, तो इसे भी ध्यान में रखना है।
तो ये दो क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि सबसे अधिक Corrosion resistance कौन होती है, लेड होती है, और सबसे अधिक रासायनिक केमिकल रेजिस्टेंस कौन सी होती है, तो वो निकिल होती है। नेक्स्ट, क्लोराइजिंग विधि द्वारा कौन सी धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो क्लोराइजिंग में क्या करते हैं, एल्युमिनियम की कोटिंग करते हैं। ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्लोराइजिंग में क्लोरीन वगैरह की नहीं करते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। मान लीजिए कई बार वहाँ पर क्लोरीन ऑप्शन में दिया जाए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्लोराइजिंग विधि द्वारा किसकी परत चढ़ाई जाती है, एल्यूमिनियम की परत यहाँ पर चढ़ाई जाती है। जो ये विधि होती है सेम एज सेराडाइजिंग विधि के समान होती है, लेकिन इसमें जो हमारा बैरल होता है, बैरल का टेम्परेचर कई बार पूछा जाता है क्लोराइजिंग में, तो लगभग 850 से लेकर के 1000 डिग्री सेल्सियस के करीब होता है, जबकि सेराडाइजिंग में कितना था, 370 डिग्री सेल्सियस था उस बैरल का टेम्परेचर, और क्लोराइजिंग में कितना हो जाता है, 850 से लेकर के 1000 डिग्री सेल्सियस के करीब हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस Corrosion resistance Metal उच्च ताप पर प्रयोग किया जाता है? काफ़ी हाई ताप पर किस Corrosion resistance Metal का प्रयोग किया जाता है? तो ये होती है कौन सी, तो ये होती है स्टेनलेस स्टील। क्योंकि बी और डी, सॉरी ए और डी दोनों में दिया गया तो कंफ्यूज नहीं होना, कई बार मिसप्रिंट हो जाता है ऑप्शन। जो सबसे अधिक ताप पर अगर उच्च Corrosion resistance Metal हमें चाहिए तो कौन सा होता है, स्टेनलेस स्टील होता है। इसीलिए इसका प्रयोग खाना पकाने वाले जो बर्तन होते हैं, केमिकल प्लांट होते हैं, वहाँ पर इस क्या करने के लिए, परत चढ़ाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। किसका, स्टेनलेस स्टील का प्रयोग किया जाता है। काफ़ी हाई टेम्परेचर पर यह Corrosion resistance होती है। ठीक, नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया कौन सी धातु स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ के साथ साथ Corrosion resistance होती है, तो ये भी क्या होती है, स्टेनलेस स्टील ही एक ऐसा मटेरियल, एक ऐसा धातु है जिसमें हाई स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ के साथ साथ क्या होती है, Corrosion resistance की कैपेसिटी होती है। तो अगर पूछा जाए उच्च ताप पर कौन सी, उच्च ताप पर कौन सा Corrosion resistance होता है या फिर हाई स्ट्रेंथ के साथ साथ Corrosion resistance होता है, तो स्टेनलेस स्टील होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लोराइजिंग में किसकी परत, तो ऊपर ही डिस्कस कर लिए हम, एल्युमिनियम की परत चढ़ाई जाती है, 850 से 1000 डिग्री सेल्सियस के बीच टेम्परेचर होता है। नेक्स्ट, जिंक कंपोनेंट खुले वातावरण में लंबे समय रखने तक उस पर किस रंग की कार्बोनेट की परत चढ़ जाती है। अगर हम जिंक का कोई कंपोनेंट है उसको काफ़ी लंबे टाइम तक बाहर हम ऐसे वातावरण में, खुले वातावरण में रखते हैं तो उस पर ग्रे रंग की एक परत जम जाती है। ठीक है, ग्रे रंग की एक कार्बोनेट की परत जम जाती है, जो कि क्या करती है, उस सरफेस का वातावरण से बचाव करती है। ठीक, ये भी क्या है, एक काफ़ी अच्छा कह सकते हैं, मीन्स Corrosion resistance Metal ये होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है क्रोमाइजिंग में क्रोमियम को ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए किसके वातावरण में ब्रेक किया जाता है, बेक किया जाता है। मीन्स क्रोमाइजिंग में हमें क्रोमियम को ऑक्सीडेशन से बचाना होता है, तो इसके लिए कौन सा एटमॉस्फेयर होना चाहिए जिसमें हमें इसको बेक करना है, तो होता है क्रोम, सॉरी ये होता है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के एटमॉस्फेयर में इसको क्या किया जाता है, बेक किया जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अगर पूछा जाए क्रोमाइजिंग में किसकी परत चढ़ाई जाती है तो क्रोमियम की परत चढ़ाई जाती है, लेकिन उसमें कौन सा मीन्स कौन सा एटमॉस्फेयर होता है, कौन सा वातावरण होता है जिसमें उसमें बेक करते हैं। बेक करने का मतलब होता है उसमें सेका जाता है, तो वो होती है हाइड्रोजन के एटमॉस्फेयर में इसको बेक किया जाता है। क्रोमाइजिंग क्या होती है, क्रोमाइजिंग में बेसिकली क्रोमियम की परत चढ़ाई जाती है। जैसे ऊपर हमने एल्युमिनियम मतलब डिस्कस किया था, क्लोराइजिंग जिंक के लिए सेराडाइजिंग, उसी के समान ये होती है। तो इस विधि में क्या करते हैं, थोड़ी मात्रा में एल्युमिनियम ऑक्साइड का पाउडर लेते हैं, फिर क्रोमियम का पाउडर लेते हैं। इसको लगभग 1300 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 1400 डिग्री सेल्सियस के बीच में क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, फिर वहाँ पर उसकी परत चढ़ाई जाती है। ठीक, अब इसको ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए क्या करते हैं, वहाँ पर हम हाइड्रोजन के एटमॉस्फेयर में इसको हम बेक करते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, गैल्वेनाइजिंग में चमक तथा समान मोटाई प्राप्त करने के लिए इसमें कुछ मात्रा में क्या मिलाया जाता है, तो इसमें कुछ मात्रा में एल्युमिनियम का प्रयोग किया जाता है। जैसे अभी ऊपर हमने क्रोमाइजिंग में भी किसका प्रयोग किया था, कुछ मात्रा में एल्युमिनियम ऑक्साइड का प्रयोग किया था। सेम गैल्वेनाइजिंग में भी कुछ मात्रा में हम वहाँ पर एल्युमिनियम का प्रयोग कर लेते हैं, जिसकी उसकी चमक बढ़ाई जा सके और समान मात्रा में वो फ्लो कर सके, मोटाई एक समान हो सके। प्लेटिंग में जिस कंपोनेंट पे परत चढ़ानी होती है उसे किस ध्रुव से जोड़ा जाता है, तो उसे ऋणात्मक ध्रुव से जोड़ा जाता है। ऋणात्मक ध्रुव को ही क्या कहते हैं, कैथोड कहते हैं। ठीक, अब यहाँ पर किस प्रकार की करंट होती है, तो ये निम्न वोल्टेज और सॉरी निम्न वोल्टेज और हाई करंट वाली क्या होती है, करंट यहाँ पर होती है। जिसका वोल्टेज कम हो और करंट क्या करंट डिस्चार्ज हाई हो, तो उसके निगेटिव टर्मिनल से हमें जिस भी प्लेट पर कंपोनेंट पर प्लेटिंग करनी होती है उससे जोड़ते हैं। और जिस धातु की परत चढ़ाई जानी होती उसको किससे जोड़ते हैं, तो उसको धनात्मक टर्मिनल से, जिसे कहते हैं एनोड, एनोड से जोड़ा जाता है। ठीक, कई बार जो ये एनोड होता है ये फ्यूजिबल होता है, मीन्स वो गलता रहता है, और कई बार ये जो एनोड होता है इसको केवल जस्ट सर्किट को कंप्लीट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है विद्युत सप्लाई से तार से चिपके व्यक्ति को आप कैसे दूर करेंगे, तो उसे सूखी लकड़ी या फिर रबड़ के दस्ताने को पहनकर हम उसको क्या करते हैं, वहाँ से दूर करते हैं। नेक्स्ट, स्पिरिट लेवल की सेंसिटिविटी किस पर निर्भर करती है, जो स्पिरिट लेवल की सेंसिटिविटी होती है वो किस पर निर्भर करती है, तो बेसिकली वो निर्भर करती है ग्लास ट्यूब के कर्वेचर पर। जो भी हम वहाँ पर ट्यूब प्रयोग कर रहे हैं उसमें कर्वेचर कितना है उसी पर वो निर्भर करती है। कई बार यहाँ पर सेंसिटिविटी की मीन्स वैल्यू पूछी जाती है तो जीरो पॉइंट जीरो टू से लेकर के zero point zero sorry zero point zero two से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव पर थाउजेंड एम एम होती है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। जीरो पॉइंट जीरो दो से लेकर के जीरो पॉइंट फाइव एम एम प्रति एक हज़ार एम एम इसकी प्रिसीजन, प्रिसीजन लेवल या फिर कह लीजिए स्प्लिट लेवल की सेंसिटिविटी होती है। कितनी? जीरो पॉइंट जीरो टू से जीरो पॉइंट फाइव प्रति एक हज़ार एम एम पर इसकी सेंसिटिविटी होती है। नेक्स्ट, इंडेंटेशन टूल पर किसी निश्चित समय के लिए लगाया गया लोड किस में उपयोग किया जाता है? तो ये बेसिकली बीकर हार्डनेस में उपयोग किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, माइनर तथा मेजर लोड के बीच रीडिंग में अंतर को किसमें टेस्ट किया जाता है? तो ये होता है रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग। जो रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग मेथड होती है इसमें माइनर तथा मेजर लोड के बीच की रीडिंग को लेकर के वहाँ पर टेस्टिंग की जाती है। नेक्स्ट, कटिंग टूल के मूवमेंट द्वारा वर्क पीस पर बनने वाले पैटर्न को क्या कहते हैं? तो इसे सरफेस टेक्सचर के नाम से जाना जाता है। कटिंग टूल जब मूवमेंट करता है तो उसके कारण जो भी सरफेस पर पैटर्न बनती है उसे क्या कहते हैं? सरफेस टेक्सचर के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लॉक लेवल का प्रयोग क्या होता है? तो ब्लॉक लेवल का प्रयोग वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों प्रकार के अलाइनमेंट करने के लिए ब्लॉक लेवल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, एक अच्छे होल वाले साल्ट रीमर को मैंड्रल या आर्बर के साथ प्रयोग करते हैं, इसे क्या कहा जाता है? तो जब भी अच्छे होल साल्ट रीमर आए तो वहाँ पर क्या हो जाएगा? चकिंग रीमर हो जाएगा। ये दोनों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखेंगे। जब पूछा जाए एक अच्छे होल वाले साल्ट रीमर को मैंड्रल या आर्बर के साथ प्रयोग किया जाता है, इसे क्या कहते हैं? तो इसे चेकिंग रीमर के नाम से जानते हैं। दूसरा, निम्नलिखित रीमर में से कौन सा ऐसा रीमर है, ठीक, जिसके एक्सिस इस प्रयोग के समय अगर उसके एक्सिस और वर्कपीस के एक्सिस के बीच थोड़ा सा मिस अलाइनमेंट हो तो सेल्फ एडजस्ट कर लेता है। तो ये किसमें होता है? तो ये गुण होता है फ्लोटिंग ब्लेड रीमर में। ठीक, फ्लोटिंग ब्लेड जो रीमर होता है, अगर वर्क एक्सिस और उसके रीमर के एक्सिस के बीच में थोड़ा सा मिस अलाइनमेंट है तो ऑटोमेटिक क्या कर लेता है? एडजस्ट कर लेता है। तो ये थे आज की वीडियो के 50 क्वेश्चन जो हमने डिस्कस किए। किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप उसको एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या टेलीग्राम ग्रुप पर भी लिंक दिया गया वहां पर भी ज्वाइन करके आप अपने डाउट को पूछ सकते हैं। चूँकि कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन कवर करना होता है तो हर एक क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है। इसके लिए ऑलरेडी चैप्टर वाइज MCQ उपलब्ध है, वहाँ से जा कर के आप इसको डिटेल में समझ सकते हैं। साथ ही साथ Isro की जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ISRO previous year paper question की लगभग बत्तीस वीडियो उपलब्ध है, तो वहां से जा कर के आप प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करके अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं। ठीक, तो मिलते हैं नए वीडियो में। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के बीच शेयर करें।
मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए have a good day, best of luck, bye bye सभी को, कीप इन टच।